इस वीडियो में हम और गेट का कंसिप्ट पढ़ेंगे और और गेट को हम डायोड की हेल्प से कैसे इंप्लिमेंट कर सकते हैं यह देखेंगे का यह और गेट का सर्किट है circuit में हम दो in parallel देते हैं जो की डायोड केनोड टर्मिनल पे दिया है, एक एंप्ट डायोड के डीवण एनोड पे दिया है, आहां पो वोलटेज यहांपर आपर वी नोट और system के थ्रूप ट्रूं सर्केट को क्राउंड कर दिया तो यहां पर देखते हैं जो कि 10 वोल्ट यहां पर D1 को 10 वोल्ट दिया है और E2 को 0, E2 0 वोल्ट सप्लाई गनेट किया है यहां पर हम और गेट का टोट टेविल देखेंगे E1 जब 0 होगा E2 0 वोल्ट होगा यहां पर E1 वोल्टेज 0 होगा E2 वोल्टेज 0 होगा तो डायोड D1, D2 ओफ कंडेशन में होगे क्योंकि यहां पर एनोड 0 वोल्ट है डायोड ओफ कंडेशन में होगे तो यहां पर डायोड ओफ कंडेशन में होने की वज़े से आउट्पुट वोल्टेज 0 होगा next E1 हम 0 लेते हैं E2 वोल्टेज हम 1 लेते हैं यहां पर 10 वोल्ट अप्लाई करेंगे तो जब यहां पर 0 वोल्ट है यहां पर 1 वोल्ट है इस कंडेशन में डायोड D1 ओफ रहेगा और डायोड D2 ओफ कंडेशन में बहेब करेगा तो यह फॉरवर्ट वाइस होने के वज़े से यहां पर आउट्पुट वोल्टेज आपका आजाएगा 1 इसी तरीके से E1 को 1 लेते हैं E2 वोल्टेज 0 देते हैं और आउट्पुट आपका आएगा 1 यहां पर जब दोनों इन्पुट E1 एड़ E2 1 होगा मेंस 10 वोल्ट सप्लाई करेंगे तो आउट्पुट आएगा 1 यहां पर जब यह कंडिशन कोई सी एक कंडिशन ले लेते हैं हम जब एक वोल्टेज हाई होगा एक वोल्टेज लो होगा तो यह वाला वोल्टेज आपका 10 वोल्ट E1 हाई है और E2 0 वोल्ट है इस कंडिशन में डायोड D1 ओन है डायोड D2 ओन है तो यह ओन है और यह ओन ह तो यहाँ पर equation जो बनेगी E1 माइनस डायोट का वोल्टेज फारवर्ड वोल्टेज VF E1 माइनस VF is equal to V0 तो E1 हो जाएगा आपका 10 वोल्ट माइनस VF हो जाएगा 0.7 वोल्ट क्योंकि हमने यहाँ पर silicon डायोट लिया है Vout हम find कर रहे हैं तो यह हो जाएगा 10 माइनस 0.7 वोल्ट हो जाएगा आपका 9.3 वोल्ट आउटपुट वोल्टेज आपको आउटपुट वोल्टेज यहाँ पर मिल गया 9.3 वोल्ट और अगर करेंट की बात करते हैं तो जो डायोट से होने वाला करेंट ID ID होगा आपका V0 is equal to 9.3 वोल्ट अपोन आर ID is equal to V0 upon आर is equal to 9.3 वोल्ट अपोन आर है आपका 1 किलो ओम जो ID डायोट करेंट जो होगा 9.3 मिली एमपियर थैंक्यू फ्रेंट्स पोर वोचिंग दी वीडियो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और सेर करना ना बोगा